हेलो एवरीवन, मैं अभिनव सिंह राठौर स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains में, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट, वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। That means no kind of amount is demanded from you. तो कि हम कहीं ना कहीं सोचते हैं कि एजुकेशन पे सबका अधिकार और बराबर अधिकार होना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम बेसिकली बात करने जा रहे हैं किस चीज के बारे में, तो formation of Indian constitution. मतलब indian constitution की हिस्ट्री की जो अभी चल रही है कि इसमें हमारा indian constitution बनता कैसे है, क्या प्रोसेस होती है, किस particular plan plus particular mission के अंडर हमारा जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनती है, इनको बनाने वाले कौन लोग थे, इनमें कौन कौन सी कमिटीज थी, कब डिमांड सबसे पहले उठी, और ये सब चीजें जो है आज हम प्रॉपरली इस चीज को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए without any further kind of wait हम चालू करते हैं हम आज का वीडियो। चलिए, क्या होता है सबसे पहले जब हम इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की बात करते हैं तो धीरे धीरे स्टार्टिंग फ्रॉम द 1885 जब हम कांग्रेस की स्टैब्लिशमेंट देखते हैं, जब हम आ, आपके एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स और इन सबका ग्रुप देखते हैं, फिर बाद में हम जब गांधीयन प्रिंसिपल देखते हैं, तो धीरे धीरे हम क्या करते हैं कि हम धीरे धीरे हमारा हक मांगने लग जाते हैं इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज। ठीक है, starting from increasing members of legislative council, मतलब कि सबसे पहले हम क्या डिमांड करते हैं कि जो आपकी लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है वाइस रॉय की, उसमें क्या हो इंडियन मेंबर्स सबसे ज़्यादा बढ़ाए जाएं या इंडियन मेंबर्स की क्वांटिटी बढ़ाई जाए, फिर एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कहीं ना कहीं क्वांटिटी बढ़ाई जाए, और ऐसे करके धीरे धीरे हम क्या करने लग जाते हैं, हम हमारी डिमांड सामने रखने लग जाते हैं। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि एक टाइम ऐसा आ जाता है कि फाइनली इतना एजिटेशन हो जाता है कंट्री में, इतना 1934-35 की बात रहती है कि हम लोग क्या करने लग जाते हैं, हम हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डिमांड करने लग जाते हैं। साथ में क्या होता है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट होता है, गांधी जी के अपने अपने मूवमेंट चलते हैं, नॉन कोऑपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस, इसका इंपैक्ट बहुत पड़ता है क्या आपके ब्रिटिश गवर्नमेंट पे। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि 1946 में, ठीक है, ऑफकोर्स कई जगह होती है कि कई सारे प्लान्स आते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं, कई सारी बैठकें होती हैं, कई सारे डिस्कशंस होते हैं इंडियन गवर्नमेंट या उन इंडियन लीडर्स और ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच में, बट अल्टीमेटली फाइनलाइज चीज़ें किसमें होती हैं, तो हमारे कैबिनेट मिशन प्लान में। किसमें? Cabinet mission plan which comes in November 1946। नवंबर 1946 को क्या होता है, कैबिनेट मिशन प्लान आता है, और इसी के अकॉर्डिंग ये डिसाइड करा जाता है कि अब क्या होगा, इंडिया के लिए एक प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी। क्या बनेगी? इंडिया के लिए एक प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी, जो कि क्या करेगी, जो कि आपका इंडियन का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी। दैट मींस इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होना चाहिए, उसमें कौन कौन से प्रावधान होने चाहिए, कौन कौन से प्रोविजंस होने चाहिए, ये सब कौन डिसाइड करेगा, ये सब डिसाइड करने वाला क्या है, आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। क्या है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो पहला क्वेश्चन आपसे ये उठ सकता है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है उसका फॉर्मेशन कौन से प्लान के अकॉर्डिंग हुआ है, या फिर आप कह सकते हैं कौन सी ऐसी बीच में जो ट्रूस हुआ था, या आप कह लीजिए एक पर्टिकुलर मिशन आया था जिसके अकॉर्डिंग हो सकता है। तो 1946 नवंबर कैबिनेट मिशन के अंडर में ही फाइनली क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को क्या मिलता है, गो मिल जाता है कि हाँ ठीक है, अब आप क्या कर सकते हो, अब आप अपना इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना सकते हो। तो जब इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन की बात बनाने की बात आई तो एक कमेटी का नाम आया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कि भाई साहब क्या होगा, एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाएगी जो कि क्या करेगी, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी। ठीक है, अब इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में लोग कौन कौन से होंगे, ठीक है, लोग कौन-कौन से होंगे, साथ-साथ ये लोग बेसिकली अगर वहाँ बैठ रहे हैं तो ये बैठ क्यों रहे हैं, ये किसने अथॉरिटी देती है, क्या क्या कहीं ना कहीं ये होता है कि भाई साहब ये रिप्रेजेंटेटिव्स हैं या नहीं है, ये नॉमिनेटेड मेंबर रहेंगे, इलेक्टेड मेंबर रहेंगे, ये सब चीज़ें क्या है डिस्कस होती हैं। तो फाइनली बात ये होती है कि जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट मेंबर्स रहेंगे या जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स रहेंगे वो क्या होंगे, इलेक्ट होकर आएँगे। साथ साथ जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, ठीक है, दैट मीन्स जो हमारे राजा महाराजों की जो शासन है, राज है, वहाँ से लोग क्या होंगे, नॉमिनेट होकर आएँगे। ठीक है, तो फाइनली एक इलेक्शन कंडक्ट कराया जाता है जिसमें टोटल जो है, टोटल स्ट्रेंथ रखी जाती है इसकी 389। 389 जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की टोटल स्ट्रेंथ रखी जाती है। उसमें से इलेक्शन में 296 जो सीटें होती हैं वो कहाँ से होती हैं, ब्रिटिश इंडिया से। कहाँ से होती हैं, ब्रिटिश इंडिया से। याद करिए 1935 का जब एक्ट आया था तो उसमें क्या प्रोविजन आया था कि प्रॉपर इंडियन फेडरल बनाया जाएगा और साथ ही साथ क्या कराया जाएगा, इलेक्शंस कराए जाएँगे ताकि जो प्रोविंशियल असेंबली है और जो सेंट्रल असेंबली है उनमें लोगों को रिप्रेजेंटेशन हो सके, उसमें लोग बैठ सके, अपने लिए नियम कानून लॉस बना सकें। तो जो 389 है उसमें से 296 कहाँ से आएगी, ब्रिटिश इंडिया से आएगी। ये वो एरिया है जो कि कहीं ना कहीं जो पृथक तरीके से या डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से कौन कंट्रोल कर रहा है, तो ब्रिटिश कंट्रोल कर रहा है। 93 सीट्स जो रहेंगी वो कहाँ से आएँगी, वो आपके प्रिंसली स्टेट से आएँगी। ठीक है, मतलब 93 लोग किसको रिप्रेजेंट करेंगे, इन प्रिंसली स्टेट्स को रिप्रेजेंट करेंगे। और 296 किसको रिप्रेजेंट करेंगे, तो वो ब्रिटिश इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, चलिए चलिए ब्रिटिश इंडिया में बेसिकली देखते हैं अब उसका फर्दर बाइफिकेशन क्या है। तो ब्रिटिश इंडिया से टोटल कितने प्रोविंस है, हमने देखते हैं 11 प्रोविंस है। ठीक है, 11 में से जो 6 प्रोविंस हैं इनमें क्या होती है, बाइकैमरल। याद करिए 1935 का एक्ट, तो 6 जो प्रोविंसेस होते हैं उसमें बाइकैमरल लेजिस्लेचर की क्या करी जाती है, प्रावधान करा जाता है। खैर ये बस एक रिवीजन टाइप से था, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अभी के लिए। ठीक है, चलिए, तो 11 प्रोविंसेस में 292 सीट्स जो हैं वो रखी जाती हैं। ठीक है, इन 292 सीट्स में से मुस्लिम, सिख और जनरल, इन तीन को क्या दिया जाता है, सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड करा जाता है। क्या करा जाता है, मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाता है, सिख्स को दिया जाता है और जनरल कैटेगरी में सबको जो रखे हुए हैं उनको ये क्या दिया जाता है, प्रॉपर सेपरेट इलेक्टोरल दिया जाता है। ठीक है, साथ ही साथ चीफ कमिश्नरीज, ऐसे पर्टिकुलर एरिया जो कि डायरेक्टली किसके कंट्रोल में है, आपके ब्रिटिशर्स के एडमिनिस्ट्रेशन में, ये मतलब उस टाइम की यूनियन टेरिटरीज आप इसको समझ सकते हैं। ठीक है, तो ऐसी चार सीटें हुआ करती थी किसकी, चीफ कमिश्नरी की। ठीक है, तो ऐसा आ जाते हैं ब्रिटिश इंडिया के पास कितनी, 296। ठीक है, टोटल 296 जो होती हैं ब्रिटिश इंडिया से सीट होती हैं। 93 सीट्स जो प्रिंसली स्टेट की होती है ये कैसी रहेगी? ये टोटली नॉमिनेटेड रहेगी, ठीक है। क्या रहेगी? टोटली नॉमिनेटेड रहेगी, मतलब जो राजा है, जो हेड ऑफ स्टेट है, वो क्या करेगा, अपनी तरफ से एक बंदा नॉमिनेट करेगा और कहां भेजेगा, इस पर्टिकुलर असेंबली में भेजेगा। लेटर ऑन क्या होता है कि ये सब प्रिंसली स्टेट मिलकर डिसाइड करते हैं कि हम लोग असेंबली में भाग नहीं लेंगे, हम लोग असेंबली में भाग नहीं लेंगे क्योंकि कोई मतलब नहीं है। अगर मान लीजिए ये लोग कोई प्रोविजन लाते हैं या ये लोग कोई सजेशन देते हैं और उस पर अगर वोटिंग हो जाती है तो जाहिर सी बात है भाई इधर 296 और उधर 93 है, आसानी से ये क्या कर सकते हैं, उसको ओवर पावर कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली क्या बोलते हैं कि यार ये नहीं यार, हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को बॉयकॉट करेंगे, अभी हम जो हैं इतने मैच्योर नहीं है या हमारे पास इतनी क्वांटिटी नहीं है कि हम असेंबली में पार्ट ले सकें, ठीक है। चलिए इलेक्शन की जब बात आती है तो 296 जो सीटें हैं, ठीक है, 296 जो सीटें हैं जो कि बेसिकली आपके कैसे ब्रिटिश इंडिया को अलॉट करी जाती है, इनमें से चार चीफ कमिश्नरीज भी हैं। तो कांग्रेस को मिलती है 208 सीटें। कितनी मिलती है? 208 सीटें मिलती हैं। मुस्लिम लीग को मिलती है 93 सीट्स। तो लेटर ऑन मुस्लिम लीग भी यही सोच रही थी कि कहीं ना कहीं जो होगा हमारे जो प्रोविजंस आएंगे वो कहीं ना कहीं क्या है, कांग्रेस उसको ओवर पावर कर देगा, किससे, वोटिंग सिस्टम से। तो मुस्लिम लीग भी क्या करता है, इस पर्टिकुलर लीग को, इस पर्टिकुलर असेंबली को बॉयकॉट कर लेता है। मतलब दो लोग नहीं है, एक तो मुस्लिम लीग नहीं है और दूसरा प्रिंसली स्टेट, ठीक है। अदर्स जो हैं, बाकी सीटें जो अन्य सीटें हैं, तो ऐसी पंद्रह सीटें ऐसी होती है जो अन्य लोग जीतते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो जाता है पूरा इलेक्शन का फंडा। आफ्टर पार्टीशन क्या होता है, 1946 में बनता है, इलेक्शन होते हैं, सब चीजें डिसाइड होती हैं, बट अल्टीमेटली सैडली जो है 1947 में इंडिया को क्या, किससे गुजरना पड़ता है, पार्टीशन से गुजरना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि कुछ पर्टिकुलर प्रोविंसेस जो हैं और कुछ पर्टिकुलर जो आपकी प्रिंसली स्टेट्स हैं वो किधर चले जाते हैं, पाकिस्तान में चले जाते हैं, ठीक है। तो अब पाकिस्तान भी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाता है और वहीं इंडिया भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाता है। तो आफ्टर पार्टीशन हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की क्या सिचुएशन रहती है वो समझते हैं। तो टोटल स्ट्रेंथ जो है वो 299 हो जाती है। कितनी हो जाती है, 299 हो जाती है, जिसमें से प्रोविंस में से 229 लोग आएंगे, 229 लोग रिप्रेजेंट करेंगे किसमें से, प्रोविंस में से, और 70 लोग रिप्रेजेंट करेंगे किसको, आपके प्रिंसली स्टेट को। तो जो पुराना वाला डेटा है हम उसको अगर देखें तो हमारे पास 296 सीटें हुआ करती थी, अब कितनी है हमारे पास 229 है यहीं पे, ठीक है। पहले कितनी हुआ करती थी, 296 हुआ करती थी, अब कितनी बची है, 229 बची है। यहां पे कितनी थी, 93 सीट्स हुआ करती थी, अब कितनी बची है, 96 93 सीट्स हुआ करती थी, ठीक है, हाँ 93 सीट्स हुआ करती थी, तो अब कितनी बची है हमारे पास, सिर्फ 70 बची है। तो ये डिफरेंस क्रिएट हो जाता है आफ्टर पार्टीशन। पार्टीशन हो चुका है, कंट्री एक बहुत ही आ, दुख से भर के सदमे से निकल चुकी है, कई बार कम्युनल वायलेंस हमको बहुत जगह देखने को मिला, बट अब देखते हैं कि वर्किंग कैसे कंडक्ट होती है, ये लोग क्या क्या डिसीजंस लेते हैं, कब कब लेते हैं। तो ये कुछ डेट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है और इन डेट्स पे क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजंस भी लिए जाते हैं। सबसे पहली डेट जो है वो है दिसंबर नाइन्थ 1946।
ठीक है, याद रखना अब अपन बेसिकली पार्टीशन से पहले की बात करेंगे, पार्टीशन तक आएँगे और फिर अल्टीमेटली पार्टीशन के बाद की डेट्स के बारे में बात करेंगे। तो दिसंबर 9 1946 को क्या होता है, सबसे पहली मीटिंग करी जाती है, सबसे पहली मीटिंग रखी जाती है। इसको कितने लोग अटेंड करते हैं, तो 211 लोग अटेंड करते हैं। किसने बॉयकॉट कर दिया, प्रिंसली स्टेट और मुस्लिम लीग, इन दो लोगों ने क्या कर दिया, इसको बॉयकॉट कर दिया। तो टोटल स्ट्रेंथ कितनी आती है, 211 लोग जो हैं वो इस चीज को अटेंड करते हैं, कहां पे, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को। ठीक है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो है वो टेम्परेरी प्रेसिडेंट चूज करे जाते हैं या इलेक्ट करे जाते हैं, किसके, आपके इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। ठीक है, क्या करे जाते हैं, टेम्परेरी प्रेसिडेंट जो है वो चूज करे जाते हैं। ये प्रथा बेसिकली कहां से ली गई है, तो ये फ्रांस से ली गई है। तो फिर फ्रांस में बेसिकली क्या होता है, बेसिकली जो सबसे एल्डेस्ट मोर पर्सन होता है उसको टेम्परेरीली क्या बना दिया जाता था, प्रेसिडेंट बना दिया जाता था फॉर अ टाइम भी, कि जब तक हम क्या कर सकते हैं, जो एक प्रॉपर इलेक्टेड वे में प्रेसिडेंट नहीं बनता उस हिसाब से। तो ये बेसिकली क्या होते हैं, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो होते हैं इनको as an elder most person जो होते हैं उनको इसलिए प्रेसिडेंट, टेम्परेरी प्रेसिडेंट अपॉइंट करा जाता है। फिर बाद में क्या होता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 11 तारीख को क्या करा जाता है, proper permanent president of constituent assembly, of constituent assembly. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं 13 दिसंबर के बारे में। 13 दिसंबर 1946 बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है इतिहास में। इसी टाइम पे जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन दिया था। ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बेसिकली समझी है क्या, ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बेसिकली ये है कि जवाहरलाल नेहरू ने एक ऐसे कुछ पॉइंट्स प्रेजेंट करे थे अपने सामने, पूरी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने, कि जिनके बेसिस पे बेसिकली हमको क्या करना चाहिए, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चाहिए, कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का क्या होना चाहिए, ये पर्टिकुलर पॉइंट्स जो मैं दे रहा हूँ उनका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए और इसी के बेसिस पे हमको काम करना चाहिए कि हम क्या कर सकें, ये चीजें क्या करें, प्रोवाइड कर सकें। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ही एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप था कि जिसने कहीं ना कहीं क्या है हमारे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन और प्रियम्बल को क्या करा है, एक तरीके से दिशा दिखाई है, एक तरीके से बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंस करा है। ठीक है, इट वाज यूनानिमसली अडॉप्टेड। ठीक है, यूनानिमसली अडॉप्टेड मतलब क्या है कि हर एक इंसान ने इसकी तरफ वोटिंग करी है, पॉजिटिव वोटिंग करी कि हाँ सर नहीं ये बहुत बढ़िया चीज है, हम इसको अडॉप्ट करते हैं। ऑन जनवरी 22 1947, ऑन जनवरी 22 1947 मतलब बेसिकली क्या हो जाता है, पार्टीशन के बाद की बात जाती है। तो it influence the eventual shaping of the constitution. चलिए फरवरी 1948 पे आते हैं। क्या बात है, फरवरी 1948 पे आते हैं, हमारा first draft of constitution publish होता है। ठीक है, और उस पर 8 महीने दिए जाते हैं क्या करने के लिए, डिस्कस करने के लिए एंड प्रपोज अमेंडमेंट। ठीक है, तो सबसे पहला फरवरी 1948 में क्या आता है, हमारा फर्स्ट ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन आता है। ठीक है, इस बीच बेसिकली पार्टीशन से क्योंकि हमारी कंट्री गुजर रही थी तो उस, उस दौरान ही क्या होती है, फरवरी में ही हम हमारा ड्राफ्ट निकालते हैं। अक्टूबर 1948 में क्या होता है, सेकेंड ड्राफ्ट आता है। जो भी जिसमें डिस्कशन में अमेंडमेंट प्रपोज करे गए थे उनको इंक्लूड एक्सक्लूड करके जो भी चेंजेस करके है तो सेकंड ड्राफ्ट प्रोवाइड करा जाता है अक्टूबर 1948 में। फोर्थ ऑफ नवंबर 1948, 4 नवंबर 1948 को क्या करा जाता है, फाइनल ड्राफ्ट प्रोड्यूस करा जाता है, फाइनल ड्राफ्ट निकाला जाता है लोगों के सामने और उस पर एक जनरल डिस्कशन होता है पाँच दिनों का। क्या होता है, पाँच दिनों का जनरल डिस्कशन यहाँ पे करा जाता है, किस पे, फाइनल ड्राफ्ट को पढ़ने में। नेक्स्ट आते हैं 15 नवंबर 1948 को, तो पाँच दिन की जनरल डिस्कशन हो गया, फर्स्ट रीडिंग हो गई। सेकंड रीडिंग का टाइम आता है। सेकंड रीडिंग क्या होती है, क्लॉज बाय क्लॉज रीडिंग होती है, हर एक प्रॉपर पर्टिकुलर पॉइंट को पढ़ा जाता है, उस पर वोटिंग करी जाती है कि भाई हाँ इस चीज को रखना है कि नहीं रखना है, अगर इसको नहीं रखना है या इसमें कुछ चेंजेस आने चाहिए तो क्या चेंजेस आने चाहिए, ऐसे करके जो है क्लॉज बाय क्लॉज रीडिंग जो होती है वो कब चालू होती है, पंद्रह नवंबर 1948 को होती है, ठीक है। एंडेड अक्टूबर 17 1949, ठीक है, अक्टूबर 17 1949 को उसकी रीडिंग जो है क्लॉज बाय क्लॉज रीडिंग जो है वो खत्म होती है। तो फाइनली फोर्टीन ऑफ नवंबर को, फोर्टीन ऑफ नवंबर 1949 को क्या करा जाता है, एक फाइनल थर्ड रीडिंग करी जाती है, फाइनल अमेंडमेंट क्या बोलते हैं जो हो सकते हैं जो आगे प्रेजेंट करे जाते हैं। और फाइनली 26 नवंबर 1949 को मोशन निकाला जाता है, क्या कि भाई अब हम हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रारूप बना हुआ है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का क्या बना है, जो हमारे हाथ में ड्राफ्ट है, उसको अब हम फाइनल कर रहे हैं, ठीक है, and we move to pass the constitution, मतलब अब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगा, हम इसको मूव कर रहे हैं कि अब ये जो ड्राफ्ट है अब ये क्या बन जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन बन जाएगा और हम लागू कर देंगे। तो इसमें 299 में से 284 लोगों ने क्या करी थी, अपनी प्रेजेंस थी वहां पे, अटेंडेंस कितनी थी, 284 हुआ करती थी, कितने में से, 299 लोगों में से। कुछ अदर फंक्शंस जो है उसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो परफॉर्म करे थे वो देखते हैं। तो it ratified Indian membership of Commonwealth, मतलब Indian membership of British Commonwealth को हम एक्सेप्ट करते हैं, उसके मेंबर बन जाते हैं। नेशनल फ्लैग हमने अडॉप्ट करा था 22 जुलाई 1947 को। कब करा था, 22 जुलाई 1947 को हमने क्या अडॉप्ट करा था, हमारा नेशनल फ्लैग करा था। 24 जनवरी 1950 को हमने क्या क्या करा था, हमारा नेशनल एंथम और नेशनल सॉन्ग को अडॉप्ट करा गया था, ठीक है। और साथ ही साथ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को हमने as a president of India elect करा था। क्या करा था, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इलेक्ट करा था किसको, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्रिटिसिज्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कि भाई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है इसको कई लोगों ने क्रिटिसाइज भी करा है, स्पेशली जो वेस्टर्न फिलोसोफर्स और जो स्कॉलर्स हुआ करते थे उन्होंने इसको बहुत ही भारी तरीके से, बहुत ही हेवीली इसको क्या करा, क्रिटिसाइज करा। तो हमको क्या करना है एज एन इंडियन सिटीजन, ये हमारी क्या है कि प्रॉपर जिम्मेदारी बनती है कि भाई हम क्या करें, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को जो भी क्रिटिसिज्म है उससे बचाएं। तो देखते हैं सबसे पहले क्रिटिसिज्म क्या था और उसका हम कैसे जवाब दे सकते हैं। सबसे पहले बोलते हैं कि it is not a representative body, not a representative body. इनका कहना यह था कि बेसिकली जो लोग ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इलेक्ट हो चुके थे 1935 के जो आपका इलेक्शन हुआ था उसमें जो लोग ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जो इलेक्ट हो चुके थे वही लोग कहाँ आए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आए। तो इससे हमको कैसे बचाना है कि भाई साहब ठीक है आपकी बात सही है कि क्या हुआ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए अलग से सेपरेट इलेक्शन नहीं हुए, जो लोग ऑलरेडी किस में इलेक्ट हो चुके थे, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में इलेक्ट हो चुके थे वही लोग यहां पर आए, ठीक है। बट अगर क्या होता कि सेपरेट इलेक्शन भी होता तो भी तो रिजल्ट सेम ही होता, है ना, कोई डिफरेंट तो होता नहीं, क्योंकि भाई जो पॉपुलर चॉइस ऑफ पीपल है उस टाइम पे, पॉपुलर चॉइस ऑफ लीडरशिप है, वही दोबारा इलेक्ट होकर आती, कोई इसमें कोई दिक्कत तो या गड़बड़ तो होती ही नहीं, ठीक है। तो ये पॉइंट हम खारिज कर देंगे। नेक्स्ट बोलते हैं not a sovereign body, not a sovereign body. क्या इसके लिए पॉइंट दिए? सबसे पहले कि it was made by Britishers, की ब्रिटिशर्स ने एक प्लान लेकर आती है और उसके थ्रू बनती है। दूसरा पॉइंट देते हैं held session with the permission of Britishers, held session with the permission of Britishers. चलिए इस पॉइंट को कैसे बचाना है अपने को अपन समझते हैं। आप कह रहे हो कि ये सोवरेन बॉडी नहीं है, ठीक है, क्यों नहीं है? क्योंकि इसको ब्रिटिशर्स ने बनाया है। पहली चीज भाई साहब, ब्रिटिशर्स ने बनाया नहीं है, ब्रिटिशर्स के तहत जो बातचीत हुई थी कैबिनेट मिशन प्लान में, उसके तहत हमने ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई है। हाँ, ब्रिटिशर्स का सहयोग रहा है। दूसरी चीज, held session with permission of Britishers, हम उस पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम पे कुछ ऐसा नहीं करना चाहते थे जिसकी वजह से ब्रिटिश को क्या लग जाए कि एक और मौका मिल जाए कि नहीं भाई ये अभी भी अनसिविलाइज्ड हैं, इनको फ्रीडम नहीं दी जा सकती, इनको इंडिपेंडेंस नहीं दी जा सकती। तो इसी वजह से क्या करा कि हमने कुछ परमिशंस भी ली थी और कुछ चीजें उनकी अनुमति के हिसाब से ही करी थी, ताकि कहीं ना कहीं उनको ये ना लगे कि ये इन पे जो है इनको फ्रीडम नहीं दी जा सकती। नेक्स्ट, टाइम कंज्यूमिंग। बोलते हैं कि ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग थी, तो भाई साहब बिल्कुल थी, यस सही बात है, हमने ऑलमोस्ट दो तीन साल लगा दिया हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, इवन ज़्यादा ही लगा दिए होंगे। क्यों लगाए? क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ना, वो एक बहुत ही बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत एक्सटेंसिव है, उसमें हर एक चीज़ जो है वो प्रॉपर डिटेल में दी गई है। बाकी अगर आप कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं तो उसमें इतना कुछ डिटेल में हमको देखने को नहीं मिलता, बट हमारे यहाँ हमने क्या करा है, हर एक पर्टिकुलर चीज जो है ना उसको भी बहुत ही clause, sub clause, article, sub article में तरीके से हमने उसको क्या करी है, मेंशन करी, लिखी करी। तो जाहिर सी बात है टाइम कंज्यूमिंग तो होना ही था। दूसरी चीज, इंडिया की पॉपुलेशन और डाइवर्सिटी इतनी है कि जाहिर सी बात है जब हर एक पर्टिकुलर जो कम्युनिटी है, जो डाइवर्सिटी है, उसका रिप्रेजेंटेटिव अगर बैठेगा तो डिस्कशन में टाइम तो लगना ही लगना है। देखो ये फीचर ऑफ डेमोक्रेसी है कि भाई साहब कहीं ना कहीं डीमेरिट ऑफ डेमोक्रेसी है कि कहीं ना कहीं जो है डिस्कशन में या डिसीजन पावर में थोड़ा डिले तो होता ही है। नेक्स्ट, डोमिनेटेड बाय कांग्रेस, ठीक है, ग्रानविल ऑस्टिन कहते हैं assembly was Congress and Congress was India. ये उनका स्टेटमेंट आता है किसके लिए कि भाई जो जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो क्या थी, डोमिनेटेड बाय कांग्रेस थी। तो भाई साहब उस टाइम पे क्या थी, सबसे बड़ी पार्टी ही कांग्रेस थी। आज की डेट में आप अगर मान लीजिए आज की डेट में अगर कल को मोदी जी बोल देते हैं कि भाई साहब क्या होगा कि कल को हम एक नई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना रहे हैं जिसमें हम भारत का नया संविधान बताएंगे, है ना, और उसमें से हम जो है करंट जो गवर्नमेंट है उसमें से हमारे एमएलए या एमपी जो है वो जाएंगे, तो क्या हम यही बोलेंगे कि क्या बोलते हैं वो कि it was dominated by BJP? नहीं ना, हम यही बोलेंगे कि भाई साहब इस पर्टिकुलर टाइम पे फेवरेट पार्टी कौन सी हुआ करती थी लोगों की, उस टाइम पे कांग्रेस हुआ करती थी। तो जाहिर सी बात है सबसे ज्यादा मेंबर कहां करेंगे, कांग्रेस करेंगे। और भाई हमने तो मना नहीं करा था मुस्लिम लीग को आने के लिए, हमने तो मना नहीं करा था प्रिंसली स्टेट को, हम तो obviously we were open to discussions.
कि आप आइए, अपने पॉइंट सामने रखिए, हम डिस्कस करेंगे, कोई वैलिड चीज होगी तो ऑफकोर्स उसको कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया जाएगा। तो ये पॉइंट भी यहीं पे क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। चलिए नेक्स्ट बोलते हैं लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेंस, कि मतलब यहाँ पे जितने भी लोग थे वो लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेंस थे, दूसरे प्रोफेशंस को प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाया, दूसरे स्किल सेट को प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाया। जैसे मान लीजिए कोई आर्टिस्ट नहीं था, कोई कुछ नहीं था, ठीक है, other profession and actions not properly represented, ठीक है, it was reason for its bulkiness uncomplicated language, मतलब इसका मोटा होना, बल्कीनेस होना और इसकी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज होने का कारण क्या है, ये लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेंस। अब वहां पे एक पर्टिकुलर टाइम पे जहां पे हम पॉलिटिशियन की बात कर रहे हैं, जहां पे हम फ्रीडम की बात कर रहे हैं, वहां जाहिर सी बात है भाई साहब, आप इंडिया का कोई भी बड़ा नेता या कोई भी पॉपुलर लीडर उठा के देख लो, वो लॉयर ही हुआ करता था। क्यों? क्योंकि हमारी सोच ये थी कि भाई अब हम रेवोल्यूशन नहीं करेंगे, हम कोई भी वायलेंस नहीं करेंगे, हम तो क्या है कानूनी तरीके से अपनी लड़ाई लड़ेंगे, हम नॉन वायलेंट तरीके से एक पैसिव रेजिस्टेंस दिखाएंगे। तो इसके लिए ऑफकोर्स सी बात है लोगों का लॉयर होना बहुत जरूरी था, क्योंकि अल्टीमेटली जब पुलिस या प्रशासन उनको कैप्चर करेगा तो उनको छुड़वाना भी जरूरी है, अपने राइट्स पता होने चाहिए, एक लॉयरशिप अंदर रहनी चाहिए, राइट। तो इसी वजह से क्या था, ये एक लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेंट असेंबली हुआ करती थी, जो कि कोई गलत नहीं है उस चीज में, ठीक है। दूसरा ये बोल रहे हैं कि ये इसकी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज थी, तो yes of course complicated language थी। क्यों? क्योंकि हमने क्या करना था कि आने वाली सिचुएशन कैसी होगी हमको पता नहीं थी, तो कहीं ना कहीं जो अमेंडमेंट्स हैं, जो कि कहीं ना कहीं लैंग्वेजेस का इंटरप्रिटेशन है, वो अपने अपने टाइम के हिसाब से निकाला जा सके। नेक्स्ट बोलते हैं डोमिनेटेड बाय हिंदूज। ये टोटल इंडिया को एक और तरीके से डिवाइड करने का एक कमेंट था। विंस्टन चर्चिल बोलते हैं the constituent assembly represented only one major community of India, ठीक है। विंस्टन चर्चिल बोलते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है वो एक ही मेजर कम्युनिटी ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही है। भाई साहब अब कांग्रेस में मुस्लिम भी थे, ठीक है, वो भी रिप्रेजेंट हुए, भीमराव अंबेडकर भी अलग पार्टी से रिप्रेजेंट हुए, ठीक है। अगेन मुस्लिम लीग नहीं आना चाहिए, वो उसका डिसीजन था, ठीक है, प्रिंसली स्टेट नहीं आना चाहिए, वो उसका उसका डिसीजन था। तो इसमें आप ये कैसे कह सकते हो कि भाई साहब सिर्फ एक ही पर्टिकुलर सेक्ट जो है वो इसमें हुआ करता था। तो ये जो क्रिटिसिज्म है ये साथ साथ हमको ऐसे खारिज करते चलना है। तो आइए बेसिकली एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि कौन कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट थी, क्या क्या हुआ था। साथ साथ हम यहाँ पे ये भी देखेंगे कि इसकी हिस्ट्री पूरी उठा के देखेंगे कि डिमांड कब से चालू होती है, कौन कौन सी कमिटीज बनती हैं। चलिए चलिए 1934 में क्या होता है, सबसे पहले एम एन रॉय जो होते हैं वो आइडिया देते हैं किस चीज का, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, ठीक है। एम एन रॉय जो है सबसे पहले आइडिया पुट करते हैं किसका, आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, कि अब हमको क्या करना चाहिए, एक संगठन बनाना चाहिए, एक ऐसी असेंबली बनाना चाहिए जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए डेडिकेटेडली काम करे। 1935 में इस पर्टिकुलर डिमांड जो है, इस पर्टिकुलर आइडिया को जो है वो कांग्रेस अडॉप्ट करता है, और कांग्रेस भी 1935 में डिमांड कर देता है कि भाई साहब अब हमको क्या चाहिए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए।
अब हमको डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, अब हमको क्या चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए। और इस पूर्ण स्वराज के साथ साथ हमको हमारा हक चाहिए कि हम हमारे लिए कानून बना सकें, नियम बना सकें, कायदे बना सकें। तो कैबिनेट मिशन प्लान आता है 15 मार्च 1946 को। कब आता है? 15 मार्च 1946 को आता है। और फाइनली जो है इसकी जो टॉक्स होती हैं, जो आपस में कांग्रेस के बीच में बैठक होती है, मुस्लिम लीग के बीच में बैठक होती है, कैबिनेट मिशन के बीच में जो बैठक होती है, ये तो अल्टीमेटली क्या होता है, नवंबर 1946 में इस चीज को एक्सेप्ट करा जाता है और नवंबर 1946 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को एक्सेप्ट करा जाता है। तो कैबिनेट मिशन के जो मेंबर रहते हैं, सबसे पहले रहते हैं sir Stafford Cripps. Sir Stafford Cripps जो है वो पहले भी आ चुके रहते हैं, इससे पहले क्रिप्स मिशन लेके गांधी जी के काफी अच्छे दोस्त रहते हैं। तो गांधी जी ने इस क्रिप्स मिशन को क्या बोला था कि भाई साहब ये एक डूबती हुई बैंक का पोस्ट डेटेड चेक है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये स्टैफर्ड क्रिप्स क्या कह रहे थे कि अब हम आपको डोमिनियन स्टेटस देने को रेडी हैं, जबकि अब बात तो डोमिनियन स्टेटस की कहीं से कहीं थी नहीं, अब तो पूरी पूर्ण स्वराज की बात थी, ठीक है। तो इसलिए वो फेल हो जाता है और उसके बाद हमारा आता है कैबिनेट मिशन प्लान। खैर साथ में लॉर्ड पेंटिक लॉरेंस रहते हैं और ए बी अलेक्जेंडर रहते हैं, ठीक है, जो कि मेंबर रहते हैं किसका, आपके कैबिनेट मिशन के। नवंबर 1946 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फाइनली बनती है। 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग होती है जिसमें 211 लोग आते हैं और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को क्या करा जाता है, टेम्पररी प्रेसिडेंट चूज करा जाता है। 11 दिसंबर एग्जैक्टली दो दिन बाद क्या होता है कि एक प्रॉपर फॉर्मल वोटिंग होती है और यहीं पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को president of the assembly choose करा जाता है, ठीक है, president of the assembly doctor Rajendra Prasad को करा जाता है। नेक्स्ट आता है 13 दिसंबर 1946 को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू देते हैं इसके, जो कि यूनानिमसली एक्सेप्ट होता है। कब? आपका 22 जनवरी 1947 को, ठीक है, 22 जनवरी 1947 को ये यूनानिमसली एक्सेप्ट होता है और इसी के बेसिस पे कहीं ना कहीं हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है। चलिए कॉन्स्टिट्यूएंट कमिटीज देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूएंट कमिटीज देखते हैं कि कौन कौन सी कमिटीज हुआ करती थी और उनका हेड कौन था। सबसे पहले ऑपरेशनल कमिटीज की, मतलब बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है ऑपरेट कैसे करेगी वो कमिटी होती है। एक ad hoc committee on national flag. Ad hoc का मतलब समझो कि एक ऐसी पर्टिकुलर कमेटी जो कि तुरंत बनाई जाती है किसी एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए, तो ये होता है मीनिंग किसका, एडहॉक का। तो एडहॉक कमेटी बनाई जाती है किसकी, नेशनल फ्लैग पे, ऑन नेशनल फ्लैग, ठीक है, कि हमारा राष्ट्रीय झंडा कैसा दिखेगा, क्या होगा, क्या उसका मतलब होना चाहिए, क्या उसके नियम कायदे रहने चाहिए। Rules of procedure for committee, ठीक है, रूल्स ऑफ प्रोसीजर की वजह जो कमेटी है किस हिसाब से काम करेगी या उसके नियम कायदे होंगे, वो चीजें होंगी। और स्टीयरिंग कमेटी मतलब अब क्या होगा, अब किस चीज पे हमको बात करनी है, अब हमको इस असेंबली को किस दिशा में लेके जाना है, तो ये सब कमिटीज जो हो गई आपकी चार ऐसी कमिटीज हो गई जिसके हेड कौन हुआ करते थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। Doctor Rajendra Prasad in particular committees को ओवरलुक कर रहे थे और इन्हीं के क्या थे, चेयरपर्सन थे। नेक्स्ट आता है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी की बात करते हैं तो इसके हेड कौन थे हमारे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। साथ साथ यूनियन पावर कमेटी की, भाई हमारे यहाँ पे जो एनर्जी क्राइसिस की बात हो रही है उसकी यूनियन पावर कमेटी की बेसिकली कौन होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के अंडर होगा।
चलिए प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी की बात आती है, ठीक है, और fundamental rights and minorities committees की बात आती है, तो प्रोविंसेस को इकट्ठा करने की बात हो गई, मतलब यूनिटी इंटीग्रेशन की बात हो गई, साथ साथ इंटर अपने फंडामेंटल राइट्स और माइनॉरिटीज कमेटी की बात हो गई, तो वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के हाथ में था। किसके हाथ में था? सरदार वल्लभ भाई पटेल के हाथ में था। जब हम इस फंडामेंटल राइट्स और माइनॉरिटी कमेटी की बात करते हैं तो इसमें और फर्दर सबसेक्शन हुआ करते थे। तो जब फंडामेंटल राइट कमेटी थी वो जेबी कृपलानी के अंडर हुआ करती थी और माइनॉरिटी कमेटी जो थी वो एच सी मुखर्जी उसको हेड कर रहे थे, और इन दोनों के जो सब कमेटी के जो हेड थे इनका टोटल पूरा हेड कौन था? सरदार वल्लभ भाई पटेल हेड हुआ करते थे, ठीक है। फाइनली ड्राफ्टिंग कमेटी आती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी होती है, यही क्या बनाती है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट बनाती है, प्रारूप बनाती है। तो ये जिम्मेदारी किसको दी गई थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को दी गई थी, बाबा साहब अंबेडकर को दी गई थी। क्या ड्राफ्टिंग कमेटी का हेड बनाया गया था। ड्राफ्टिंग कमेटी क्या करेगी? आपके कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्ट प्रेजेंट करेगी, उसमें अमेंडमेंट जो भी होना है वो प्रेजेंट करेगी, क्या क्या प्रोविजंस आने हैं वो सब प्रेजेंट करेगी। तो ड्राफ्टिंग कमेटी का हेड कौन थे? आपके भीमराव अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर। ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करते हैं तो 29 अगस्त 1947 को ये फॉर्म होती है। मेंबर देख लेते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि चेयरपर्सन थे, गोपाल स्वामी अयंगर, ठीक है, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, कन्हैया लाल मानिक लाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, ठीक है, एन माधव राव, एन माधव राव और टी टी कृष्णाचारी क्या हुआ था, ये थे, ठीक है, बट इन्होंने किसी और को रिप्लेस करा था, ठीक है। तो एन माधव राव ने बी एल मेहरा को रिप्लेस कर दिया था, ठीक है, और टी कृष्णाचारी ने डीपी खेतानी को 1948 में रिप्लेस कर दिया था, क्योंकि कहीं ना कहीं इनके साथ हेल्थ इश्यूज थे, कुछ ऑब्वियसली ओल्ड भी थे, तो कहीं ना कहीं इनको क्या करना था, इतना लोड नहीं दे सकते थे, और इनको रिप्लेस करा किसने, एन माधवराव ने करा और टी कृष्ण कर्मचारी ने कर दिया। ये थे मेंबर्स आपके किसके, पूरे ड्राफ्टिंग कमेटी के। एडवाइजर टू ड्राफ्टिंग कमेटी की भाई एडवाइजर एडवाइजर कॉस्ट से काम करा तो बी एन राव ने काम करा। किसने करा? बी एन राव ने क्या करा, as an adviser to drafting committee काम करा। फरवरी 1948 में फर्स्ट ड्राफ्ट आता है, अक्टूबर 1948 में सेकंड ड्राफ्ट आता है, 4 नवंबर 1948 को फाइनल ड्राफ्ट आता है, और फाइनली 26 नवंबर 1949 को क्या होता है, आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है पास हो जाता है और अडॉप्ट हो जाता है। 284 उसकी क्या रहती है, अटेंडेंस रहती है। चलिए, नेशनल फ्लैग कब अडॉप्ट होता है, तो 22 जुलाई 1947 को होता है। नेशनल एंथम और नेशनल सॉन्ग कब अडॉप्ट होता है, तो 24 जनवरी 1950 को होता है। फर्स्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कब इलेक्ट करा जाता है, तो 24 जनवरी को करा जाता है। इंडियन मेंबर ऑफ कॉमनवेल्थ कब आती है, तो मई 1949 में इंडियन जो है अपनी मेंबरशिप प्रेजेंट करता है किसकी, ब्रिटिश कॉमनवेल्थ की। 15 वुमेन मेंबर रहती हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, 15 वुमेन मेंबर रहती हैं किसमें, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो जाहिर सी बात है कि भाई साहब हर एक प्रॉपर चीज जो है, हर एक लोग जो है, हर एक सेक्ट जो है वो तरीके से रिप्रेजेंट होता है हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि ये बायस्ड है, कहीं ना कहीं से क्या है, ये एक ही सेक्शन से डोमिनेटेड है।
चलिए, तो ये था बेसिकली आपका क्या पूरा का पूरा हिस्ट्री ऑफ indian constitution की, कब हम क्या करते हैं indian constitution बनाते हैं। हमने चालू करा था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में, हमने देखा था पूरे के पूरे नंबर ऑफ मेंबर्स पार्टीशन के बाद कितने हो जाते हैं, उसमें से कांग्रेस के कितने आते हैं, ये सब चीज़ें जो है हमने प्रॉपर तरीके से कवर कर ली। साथ साथ हमने वर्किंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी देखी कि कैसे कैसे उन्होंने काम करा, क्या क्या काम करा, किस किस अलग अलग फील्ड में उसकी कमिटीज हुआ करती थे, उनके हेड कौन हुआ करते थे। तो अब बेसिकली क्या है, इन केस अगर आपको ये वीडियो दोबारा देखना है तो आपको यूट्यूब पे जाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। क्या करना है, हम Magnet Brains हमारी तरफ से आपके लिए एक छोटी सी पहल लेकर आए हैं, हमारी न्यू वेबसाइट और साथ साथ हमारा एप्लीकेशन जो कि आपको कहाँ मिल जाएगा, गूगल प्ले स्टोर पे। तो please go to Google Play Store and do download the app and check it out. काफी फ्रेंडली यूजर इंटरफेस है। साथ साथ अभी फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दो मिनट का वॉक ओवर दे देता हूं अबाउट दी साइट, ठीक है। तो हम लेकर आए हैं magnet brains डॉट कॉम। कुछ नहीं करना है, एंटर करना है। I know you all are very techno savvy, आप दो मिनट में समझ जाओगे अबाउट साइट हाउ कैसे काम करती कैसे करती, बट छोटा सा वॉक थ्रू, ठीक है। जैसे ही आप साइट पे क्लिक करोगे, जैसे ही आप साइट पे आओगे, आपके सामने ये पेज खुल जाएगा, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करना, ध्यान देना, जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ आपके सामने क्या है, पूरे के पूरे लिस्ट है टॉपिक्स की। जो जो टॉपिक आपको पढ़ना है वो टॉपिक आप पढ़ सकते हो बेझिझक, कोई दिक्कत नहीं। स्टार्ट फ्रॉम के जी टू ट्वेल्थ, ठीक है, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम कोई दिक्कत नहीं है, आई I T है, सब है, ठीक है। अब ध्यान देना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं मिलूंगा आपको ओलंपियाड में, तो जैसे ही आप ओलंपियाड क्लिक करोगे तो बाय डिफॉल्ट जो लेटेस्ट क्लास होती है वो आती है, ठीक है। अभी फिलहाल मैं आपको पढ़ा रहा हूं 9th क्लास का, तो जैसे आप 9th क्लास के टैब पे क्लिक करोगे ना, आपके सामने आपके जितने गुरुजी लोग हैं, जितने टीचर्स लोग हैं जो कि क्या कर रहे हैं आपके लिए अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं about the national social olympiad, ठीक है। नेशनल ओलंपियाड के जो है अलग अलग टीचर्स जो हैं वो आपके सामने आ जाएंगे, सब वॉच नाउ का बटन लेकर आएंगे, ठीक है। क्या लेकर आएंगे, वॉच नाउ का बटन लेकर आएंगे। वॉच नाउ पे क्लिक करो, कुछ नहीं है, नया पेज खुलेगा, स्क्रोल डाउन करो तो आपके सामने लिस्ट आ जाएगी उन टीचर्स के पूरे वीडियोस की जो कि यूट्यूब पे डले हुए हैं विथ प्रॉपर डिटेल्स की किसमें कितने लेक्चर हैं, कितने टाइम का लेक्चर है, सब चीज़ें जो है आपके सामने आ जाएगी। सीधा प्लस पे क्लिक करोगे, अगेन एक ड्रॉप डाउन लिस्ट खुलेगा। अब यहां से आप क्या कर सकते हो, सीधा वॉच नाउ कर सकते हो। वॉच नाउ पे जैसे क्लिक करोगे ना, तो सबसे अच्छी बात यह है कि आपको कहीं रीडायरेक्ट नहीं करा जाएगा, यूट्यूब प्लेयर जो है आपके सामने वहीं खुल जाएगा with same functionality. That means direction नहीं मिलेगा, कोई आपको लिंक कॉपी करने को नहीं मिलेगी, सीधा सीधा YouTube player with same functionality वहीं पे आपके लिए खुल जाएगा। तो ये हमारी छोटी सी पहल थी आपकी एजुकेशन को और एक्सेसिबल बनाने के लिए। आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। कोई भी डाउट हो किसी भी चीज को लेके तो please do clarify it on the comments. I hope आपने अभी तक वीडियो को तो लाइक कर ही दिया होगा और दबा के बिल्कुल शेयर तो जरूर कर दीजिए। So thank you so much for watching this video.